दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं टॉप 3 HyperOS cool widgets के बारे में। अब देखो ये वाली विजिट HyperOS में भी सपोर्ट करेगी एंड MIUI में भी सपोर्ट करेगी। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है। एंड आप देख सकते हो फर्स्ट वाली विजिट कुछ ऐसी देखने को मिलेगी। एंड विजिट के साथ और भी आपको फीचर्स बताऊंगा, जैसे कि आपको कंट्रोल सेंटर कुछ ऐसा देखने को मिलेगा एंड यहाँ पे वॉल्यूम बार आपका चेंज हो जाएगा एंड काफ़ी सारे न्यू फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो वीडियो को लाइक कर देना। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देखो सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट नंबर के विजिट के बारे में। यहाँ पे मैंने वॉलपेपर ऐड कर रखा है। अब मुझे पता है आप में से काफ़ी लोग बोलेंगे कि वॉलपेपर डाउनलोड करने में हमें प्रॉब्लम आ रही है, तो उसका भी एक सोल्यूशन बताऊंगा कैसे आप डाउनलोड करोगे। बट पहले आप देख लो विजिट कुछ ऐसी देखने को मिलती है। यहाँ पे विजिट में काफ़ी अमेजिंग फॉन्ट ऐड करके दी जाती है एंड विजिट में आपको एक डिफरेंट टाइप का स्टार एनिमेशन देखने को मिलता है एंड वॉलपेपर के अकॉर्डिंग आइकन्स भी काफ़ी अच्छा लुक दे रहे हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे कंप्लीट सिस्टम आइकन्स एंड जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन देखने को मिलता है वो यहाँ पे चेंज हो जाएंगे। एंड अब देखो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कंट्रोल UI के बारे में। आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसे देखने को मिलेगी। यहाँ पे न्यू आपको टोगल्स देखने को मिलता है एंड यहाँ पे बैकग्राउंड भी ब्लर हो जाता है। आप डाउन करोगे ऐसा देखने को मिलेगा एंड आप करोगे तो कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पे बात कर लेते हैं सिस्टम UI के बारे में। तो ये एक नॉर्मल सा फीचर है, ज़्यादा चेंज नहीं मिलेगा। एंड जो वॉल्यूम बार है वो आपके सामने चेंज हो जाएगा कुछ इस टाइप से। यहाँ पे ब्लैक एंड रेड कलर का यहाँ पे लेआउट देखने को मिलेगा। अब देखो आप यहाँ पे लॉक स्क्रीन को भी कस्टमाइज़ कर सकते हो। लॉक स्क्रीन में आप अपने अकॉर्डिंग डिफरेंट टाइप का वॉलपेपर ऐड कर सकते हो, यानी कि custom wallpaper and depth wallpaper दोनों को अप्लाई कर सकते हो। इसके ऊपर मैंने वीडियो नहीं बनाई है, अगर आप चाहते हो वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट कर देना। अब देखो यहाँ पे बात करते हैं कैसे डाउनलोड करोगे। तो डाउनलोड करना सिंपल है, थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना। आप ये वाली थीम डाउनलोड कर लेना, स्टार V12 के नाम से देखने को मिलती है। यहाँ पे एक ड्रैगन का एक इफेक्ट देखने को मिलता है लॉक स्क्रीन में एंड यहाँ पे क्रिएटर का नेम देख सकते हो। तो डाउनलोड करके अप्लाई कर लेना। देखो बात करते हैं सेकंड नंबर की विजिट के बारे में। तो ये वाली विजिट एक डिफरेंट विजिट है, इसमें एक और एनिमेशन आपको देखने को मिलता है। उसी के साथ आपको एक डिफरेंट टाइप का यहाँ पे गर्ल वाला वॉलपेपर देखने को मिलेगा, जो कि इस विजिट को काफ़ी अमेजिंग लुक देता है। यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी अमेजिंग न्यू फीचर्स देखने को मिल जाता है, टेम्परेचर देखने को मिलता है एंड यहाँ पे कुछ ऐसा बैटरी परसेंटेज में एनिमेशन देखने को मिलता है। आइकन्स देख सकते हो, न्यू आइकन्स है, ब्लैक एंड वाइट कलर का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा एंड कंप्लीट आइकन्स यहाँ पे चेंज हो जाएंगे। उसी के साथ डिफरेंट कंट्रोल पैनल आपको देखने को मिलता है, बट यहाँ पे देखो विजिट का जो कलर है वो ब्लैक हो जाता है, इसलिए प्रॉपर यहाँ पे नहीं दिख रहा है। बट जो अदर टोगल्स आपको देखने को मिलता है वो सभी यहाँ पे चेंज हो जाएंगे। डाउन करोगे तो कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। अब देखो यहाँ पे बात करते हैं वॉल्यूम बार के बारे में, तो ये भी आपके सामने चेंज हो जाएगा। यहाँ पे आपको गोकू एनिमी का एक डिफरेंट कैरेक्टर देखने को मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हो कंप्लीट एनिमी कैरेक्टर है। आप देखो यहाँ पे लाइट है ओपेसिटी, बट यहाँ पे मैं ऑन करता हूँ तो आपके सामने डार्क देखने को मिलेगी कुछ इस टाइप से, तो आप देख सकते हो। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं लास्ट फीचर यानी लॉक स्क्रीन के बारे में। तो लॉक स्क्रीन को आप ऑन करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसे देखने को मिलेगी। अब देखो आपको यहाँ पे डेट एक डिफरेंट टाइप के एनिमेशन के साथ देखने को मिलती है।
एंड यहाँ पे जो एनिमेशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा सुपर्ब है। एंड ये वाली विजिट आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा सुपर्ब है। कंप्लीट आपके सामने लॉक स्क्रीन सुपर्ब देखने को मिलेगी। अब अगर आप यहाँ पे कस्टम वॉलपेपर ऐड करते हो, यानी ये वाला ही वॉलपेपर ऐड करते हो, तो और भी आपको अमेजिंग लुक देखने को मिलेगा। अब मैं आपको बता देता हूँ कस्टम वॉलपेपर को कैसे ऐड करोगे। एंड विजिट को डाउनलोड करने के लिए आपको ये वाली थीम डाउनलोड करना है। अब ये वाली थीम HyperOS में भी सपोर्ट करेगी एंड MIUI में तो सपोर्ट कर ही रही है। यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। अब देखो डाउनलोड करके अप्लाई कर लेना। उसके बाद my account में जाना, लॉक स्टाइल के ऊपर क्लिक करना एंड कस्टमाइज का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे क्लिक करना। अब देखो कस्टम वॉलपेपर को ऐड करने के लिए वॉलपेपर स्टाइल वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके इसको अगर आप कस्टम के ऊपर करना चाहते हो तो कर सकते हो। ओनली यहाँ पे विजिट आपको ऊपर देखने को मिलेगी, वॉलपेपर पीछे देखने को मिलेगा। अब देखो अगर आप वॉलपेपर को ऊपर लेके आना चाहते हो तो डेप्थ ऑप्शन का यूज़ करना एंड JPG PNG format में इमेज को ऐड कर देना या फिर कस्टम वॉलपेपर में भी ऐड कर सकते हो। तो आपके सामने कंप्लीट ये वाला फीचर ऑन हो जाएगा। अब देखो बात करते हैं हमारी फाइनल विजिट के बारे में। तो ये वाली विजिट एक डिफरेंट फीचर के साथ देखने को मिलती है। अभी देखो आपको यहाँ पे कुछ ऐसी विजिट यहाँ पे देखने को मिल रही है। अब देखो मैं कोई भी एप्लीकेशन को ऑन करता हूँ एंड यहाँ पे बैक करता हूँ तो आप देखोगे कुछ ऐसा एनिमेशन यहाँ पे क्रिएट होता है। एंड जो वॉलपेपर है वो भी मैंने डिफरेंट टाइप का ऐड कर रखा है एंड आइकन्स आप देख सकते हो कुछ ऐसे देखने को मिलेंगे। विजिट में आपको यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है एंड यहाँ पे डेट आपको देखने को मिल जाती है एंड काफ़ी अमेजिंग आपको कलर भी देखने को मिलता है, तो जो कि वॉलपेपर के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा लुक दे रहा है। एंड जो कंट्रोल पैनल है वो भी एक डिफरेंट टाइप से ऐड करके दिया जाता है। तो वॉल्यूम बार में आपको जो कंट्रोल पैनल में लुक देखने को मिलता है सेम यहाँ पे भी देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं सिस्टम UI आपको नॉर्मल ही देखने को मिलेगी। अब देखो लास्ट फीचर की बात करें तो लॉक स्क्रीन कुछ ऐसी देखने को मिलेगी जिसमें कि आप custom and lock screen wallpaper आप ऐड कर सकते हो। अब देखो मैंने आपको बता दिया कैसे ऐड करोगे। एंड इस थीम को डाउनलोड करने के लिए थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करके ये वाली थीम डाउनलोड कर लेना। यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। अब देखो बात कर लेते हैं वॉलपेपर को कैसे डाउनलोड करोगे। तो वॉलपेपर का लिंक मैं टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगा, तो वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूं आपसे किसी और डिफरेंट टाइप के टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।